हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका मेरे चैनल पे। मैं प्रशांत कुमार शुक्ला एडवोकेट। साथियों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में जो सबसे ज़्यादा Query और सब सबसे ज़्यादा लोगों के मन में डाउट रहता है कि प्रोविज़न जो रिट और certiorari writ के बीच में क्या अंतर है। आज के वीडियो में ये इस इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ आपके जितने भी डाउट हैं, आपने जहां भी आपने देखा है, जितने भी यूट्यूब में देखा है, और अगर आपको तब भी डाउट आ रहा है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में पहली बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना तो मत भूलिएगा। अगर किसी केस से रिलेटेड कोई भी Query हो तो कॉल पे भी अपना अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं, उसका नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आइए जानते हैं इस इंपॉर्टेंट टॉपिक में कि जो Prohibition Writ और certiorari के रिट के बीच में क्या अंतर है। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को कई शक्तियां प्रदान की गई हैं जिनका उपयोग वे लोगों को न्याय प्रदान करने के लिए करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण उपकरणों या शक्तियों में से जो एक अदालतों को संविधान द्वारा प्रदान की गई है वह है रिट जारी करने की शक्ति। रिट का जो अर्थ है कि किसी अन्य व्यक्ति या प्राधिकारी को न्यायालय का आदेश जिसके द्वारा ऐसे व्यक्ति या प्राधिकारी को एक निश्चित तरीके से कार्य करना या कार्य करने से बचना होता है। इस प्रकार रिट न्यायालयों को के न्यायिक शक्ति का एक बहुत ही आवश्यक हिस्सा माना गया है। भारत में संविधान में सुप्रीम कोर्ट को संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत रिट जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है। अनुच्छेद 32 के तहत जब किसी नागरिक के किसी भी मौलिक अधिकारों का उल्लंघन यानी कि वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स किया जाता है तो उस व्यक्ति को अपने अधिकारों को लागू करने के लिए सीधे सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाने का अधिकार है। न्यायालय ऐसे अधिकार को लागू करने के लिए उपयुक्त रिट जारी कर सकता है। अनुच्छेद 226 के तहत भारत के हाई कोर्ट को रिट जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है, जबकि नागरिक केवल तभी सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं जब उनके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन किया जाता है। नागरिकों को अन्य मामलों में जैसे रिट के मुद्दे के लिए हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाने का भी अधिकार है जिसमें मौलिक अधिकार का उल्लंघन नहीं होता है। इस लेख का मुख्य उद्देश्य निषेध रिट और certiorari के बीच को अंतर को समझाना है। इन दोनों रिटों के बीच में महत्वपूर्ण अंतर कई अधिवक्ताओं और छात्रों में भ्रम पैदा करता है। जैसे कि रिट प्रोविजन प्रतिषेध का शाब्दिक अर्थ होता है निषेध करना। एक अदालत उच्च पद पर है, उस अदालत के खिलाफ एक निषेध रिट जारी करती है जो बाद वाले अपने अधिकार के क्षेत्र को पार करने या उस अधिकार क्षेत्र को हड़पने या रोकने स्थिति में कम है जो उसके पास नहीं है या निष्क्रियता को निर्देशित करता है।
जब भारत का हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट भारतीय संविधान के अनुच्छेद 226 या 32 का उपयोग करता है तो वे एक विशेष आदेश जारी कर सकते हैं जिसे निषेध रिट कहा जाता है। यह आदेश निचली अदालतों, न्यायाधिकरणों या इसी तरह के निकायों को ऐसा कुछ करने या रोकने के लिए दिया जाता है जो उनके अधिकार से परे जाता है या लोगों के बुनियाद अधिकारों का उल्लंघन करता है। यह ऊपरी अदालत से निचली अदालत तक रुकने का संकेत जैसा है। यह रिट केवल अदालतों और समान न्यायिक निकायों पर लागू होती है, नियमित लोगों या सरकारी एजेंसियों पर नहीं है। इसे स्टे ऑर्डर भी कहा जाता है क्योंकि यह उन कार्यों पर रोक लगाता है। निषेधता तब दी जाती है जब निचली अदालत या न्यायाधिकरण कुछ गलत करता है, जैसे कि अपनी शक्ति से बाहर कार्य करता है या अपेक्षा से अधिक कार्य करता है। दूसरा पॉइंट जो निकल के आता है वो ये होता है कि नियम तोड़ता है या कुछ अवैध करता है। तीसरा पॉइंट, हर किसी के साथ उचित व्यवहार नहीं करता है। चौथा पॉइंट, संविधान या कानून के विरुद्ध कुछ करता है, लोगों के बुनियाद अधिकारों का हनन करता है। और जो छठा पॉइंट है, तथ्यों के आधार पर गलती करता है। और जो सातवां पॉइंट यानी कि लास्ट पॉइंट है, उनके समर्थन में पर्याप्त सबूतों के बिना निर्णय लेना। Certiorari, अन्य रिटों की तुलना में certiorari एक अलग प्रकार की रिट है। यह रिट प्रकृति में सुधारात्मक, जिसका अर्थ है कि इस रिट का उद्देश्य एक त्रुटि को ठीक करना जो रिकॉर्ड पर स्पष्ट है। Certiorari एक रिट है जो हाई कोर्ट द्वारा निचली अदालत को जारी किया जाता है। तब जारी किया जाता है जब हाई कोर्ट मामले में किसी मामले का फैसला करना चाहता है या निचली अदालत द्वारा अधिकार क्षेत्र की अधिकता, या रिट तब जारी किया जा सकता है जब निचली अदालत द्वारा अपनाई जाने वाली प्रक्रिया कोई भी मौलिक त्रुटि हो या यदि प्राकृतिक न्याय के सिद्धांतों का उल्लंघन हो, जैसे कि fundamental error appear on the record of procedure followed by the lower court या if there is a violation of principle of natural justice. यदि हाई कोर्ट को पता चलता है कि प्राकृतिक न्याय का उल्लंघन हुआ है या अपनाई गई प्रक्रिया में कोई मौलिक त्रुटि हुई है तो वह निचली अदालत के आदेश को भी रद्द कर सकता है। निषेध रिट और certiorari के बीच का अंतर क्या है? निषेध की रिट यानी कि certiorari रिट दोनों का उपयोग न्यायाधीशों या समान निकायों द्वारा अदालत की जो कार्यवाही को नियंत्रित और जांचने के लिए किया जाता है। वे निजी संगठनों से निपटने के लिए नहीं, केवल आधिकारिक संगठनों से निपटने के लिए। उनके बीच का सबसे बड़ा अंतर तब होता है जब उनका उपयोग किया जाता है, जैसे कि निषेध, इसका उपयोग तब किया जाता है जब निचली अदालत किसी मामले की सुनवाई शुरू करती है जिसे उसे नहीं करना चाहिए, तो यह रिट जारी की जाती है तो निचली अदालत को मामले से निपटना बंद करना होगा। Certiorari, इसका उपयोग तब किया जाता है जब निचली अदालत पहले से कोई निर्णय ले चुकी हो उसे नहीं दिया जाना चाहिए था। यदि यह रिट जारी की जाती है तो निचली अदालत सभी केस की फाइलें ऊपरी अदालत को सौंपनी होती है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिससे आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे कि Prohibition Writ और certiorari writ के बीच का क्या अंतर था। आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो लाइक शेयर और कमेंट करना तो मत भूलिएगा, और अगर कोई भी Query हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। मिलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।